नमस्कार दोस्तों। सो रिसेंटली एक न्यूज़ मैं पढ़ रहा था जिसमें काला धन ख़त्म करने के लिए जो डीमोनेटाइजेशन किया गया है, उस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुछ सवाल जो हैं वो अपनी Namo app के ज़रिए लोगों से पूछे, जिसको वो एक सर्वे कह रहे हैं, और बताया गया कि 93 परसेंट लोग सरकार के इस डिसीज़न के साथ खुश हैं। सो मैं उसके बारे में, उन दस सवालों के बारे में जवाब देना चाहूँगा अपनी तरफ से। बट बिफोर मैं अपना जवाब देने शुरू करूँ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से वो 93 परसेंट बताया जा रहा है, उसमें बहुत ही बड़ा झोम है। क्योंकि अगर देखा जाए तो अगर इंडियन पॉपुलेशन को हम कंसिडर करें तो उसमें 15 परसेंट से 20 परसेंट लोगों के पास ही स्मार्टफोन ऐप है। अगर उस 15 या 20 परसेंट स्मार्टफोन ऐप डाउनलोड करने वाले इंसानों में, उन 15-20 परसेंट लोगों में अगर 50 परसेंट लोगों ने भी वो ऐप इंस्टॉल किया, तब आप उसको काउंट करें। और उसके बाद देखा जाए तो वो बता रहे हैं कि पाँच लाख लोगों ने, 140 करोड़ की जनसंख्या की आबादी में पाँच लाख लोगों ने उस सर्वे में भाग लिया, जो कि सिर्फ और सिर्फ एक ऐप के ज़रिए, उसमें भी 93 परसेंट। सो अब हम लोग ओवरऑल देख सकते हैं कि इस सर्वे का क्या मतलब है और किस तरीके से जनता को गुमराह करने की कोशिश है। लेकिन जहाँ तक सवालों की बात है, मैं बिल्कुल सवालों का जवाब देना चाहूँगा। सो सबसे पहला जो सवाल प्रधानमंत्री मोदी साहब ने पूछा है उस ऐप में कि क्या हिंदुस्तान में काला धन है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। बिल्कुल मैं हंड्रेड परसेंट उनसे राज़ी हूँ और सहमत हूँ कि हिंदुस्तान में काला धन है। लेकिन सवाल ये है कि काला धन कहाँ है? क्या वो गरीबों के पास है जो मजदूरी कर रहे हैं? क्या वो आम जनता के पास है? क्योंकि काला धन है ये तो सबको पता है, ये जग जाहिर है, लेकिन कहाँ है इसका आइडेंटिफिकेशन तो आपको करना चाहिए। काला धन मेरे हिसाब से जहाँ तक इंडिया में है वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के डोनेशंस में है, सरकारी ऑफिसों के रिश्वत में है, यहाँ तक कि जितने भी रिलीजियस जगहें हैं, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, चर्च, वहाँ पर काला धन है। क्योंकि काला धन अगर हम डेफिनेशन से जाएं, वो पैसा जिसका कहीं पर कोई हिसाब नहीं है, कहीं ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं है, वो काला धन है। तो जैसे कि हम जानते हैं पॉलिटिकल पार्टी अपने डोनेशंस को डिक्लेयर नहीं करती और हज़ारों करोड़ों रुपया उनके पास है, तो वो एक काला धन है बेशक। अगर आप काला धन को कंट्रोल इतना ही करना चाहते हैं तो उसको डिस्क्लोज़ कीजिए, बताइए कि कहाँ पर कितना पैसा किस कंपनी से आया है और उनका इनकम टैक्स को आप मैच कीजिए कि क्या वो मैच करता है कि नहीं।
सवाल नंबर दो, मोदी जी ने पूछा है कि क्या भ्रष्टाचार और काला धन को ख़त्म करना चाहिए? तो बहुत ही जेनेरिक क्वेश्चन है, हर इंसान, हर हिंदुस्तानी का जो जवाब होगा वो यही होगा कि बिल्कुल जी हाँ, ब्लैक मनी को ख़त्म करना चाहिए, भ्रष्टाचार ख़त्म करना चाहिए और इसकी शुरुआत जो है वो भ्रष्टाचार से करनी चाहिए। भ्रष्टाचार जो कि हम आम ज़िंदगी में हर जगह देख रहे हैं, चाहे वो बर्थ सर्टिफिकेट हो, उसमें बनवाने में भ्रष्टाचार हो, चाहे डेथ सर्टिफिकेट हो, जाति प्रमाण पत्र हो, तहसील हो, कस्बे हो, हर जगह भ्रष्टाचार का बोलबाला है, रिश्वतबाजी का बोलबाला है। और जहाँ तक इन चीज़ों को ख़त्म किया जाएगा तो काला धन अपने आप बंद होगा। तो जो ये सवाल है बहुत ही जेनेरिक है। एक आम इंसान जिससे आप सवाल पूछेंगे वो उसका जवाब ना कह ही नहीं सकता। तो आपने जो सवाल पहले दो पूछे हैं वो बिल्कुल ही जेनेरिक क्वेश्चन है, वो एक आम इंसान, अनपढ़ इंसान भी उसमें हाँ ही करेगा, जहाँ तक आपके सर्वे की बात है। अगले सवाल पर भी हम आते हैं। बिल्कुल। जो तीसरा सवाल मोदी ने पूछा है कि काले धन को रोकने के लिए जो सरकार का इस कदम है, आप उसके बारे में क्या सोचते हैं? अगर ये सवाल भक्तों के लिए है तो वो तो इसे मोदी का मास्टर स्ट्रोक कहेंगे, पर एक आम जनता की राय में एक बहुत ही बड़ी असुविधा है, बिल्कुल मिसमैनेजमेंट है और उसमें कोई प्रॉपर प्लानिंग नहीं की गई है। आपने रात को एक भाषण दिया, नोटों को बंद कर दिया, आपने ये नहीं सोचा कि जिन इलाकों में बैंक्स नहीं हैं, जिन लोगों के बैंक के खाते नहीं हैं, उनके बारे में क्या किया जाएगा। जो लोग मर चुके हैं इस भीड़ भाड़ में, जो खबरें आ रही हैं, कभी चालीस कभी पचास लोग नोटों की वजह से मर चुके हैं, उनके बारे में आपका क्या ख्याल है? तो जो स्टेप्स हैं, स्टेप उठाना तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी है। सिर्फ भाषण देना रैली में और लंबी लंबी हाक देना वो अलग बात है, उसको ग्राउंड रियलिटी जो है उसको जानकर इम्प्लीमेंटेशन जो किया जाता है, इम्प्लीमेंटेशन प्रॉपर होना चाहिए। मोदी जी आप भाषण देने में शेर हैं, आप जहाँ मर्जी रैली में जाते हैं, अभी आप प्रधानमंत्री हैं हिंदुस्तान के, आपको ऑलमोस्ट तीन साल होने वाले हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो इन तीन सालों में आप प्रधानमंत्री से ज़्यादा आरएसएस के प्रचारक या बीजेपी के जो एक नेता के से बढ़कर नहीं लगे हैं। आप जहाँ जाते हैं आप एक बीजेपी नेता के हिसाब से वोटें मांगते हैं और लंबी लंबी फेंकते हैं, लंबी लंबी आप भाषणबाजी करते हैं। आपको चाहिए कि प्लानिंग कीजिए, सीक्रेट रखना है सीक्रेट रखिए, नहीं रखना मत रखिए, लेकिन उसको प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाए। जनता सिर्फ आपसे यही चाहती है। मोदी जी, आपका चौथा सवाल आपके ऐप में था कि आप नरेंद्र मोदी सरकार के प्रयासों के बारे में क्या कहना चाहेंगे जो वो भ्रष्टाचार और काला धन के खिलाफ लड़ रही हैं। तो जहाँ तक प्रयासों की बात है, अनफॉर्चुनेटली तीन साल में आम जनता के तौर पे मुझे इन तीन सालों में एक भी प्रयास दिखा नहीं। अभी तक तो ऐसा कुछ एक्स्ट्रा आपने नहीं किया जिससे लगे कि आप भ्रष्टाचार और काला धन रोकने के लिए कुछ प्रयास कर रहे हैं अदर देन कि आपने एक भाषण दिया और नोट बंद कर दिए। और ये एक प्रयास से ज़्यादा पॉलिटिकल और गिमिक ज़्यादा लग रहा है जिसमें आप चाहते थे कि किसी तरीके से इंडिया में अनार्की फैले और लोग परेशान हों और इसका पॉलिटिकल माइलेज आप ले सकें, क्योंकि आने वाले दिनों में कुछ पॉलिटिकल गेम्स होने वाले इलेक्शंस हैं अलग अलग स्टेट्स में। तो ये प्रयासों से ज़्यादा एक पॉलिटिकल गिमिक लग रही है मुझे और ये मेरी तरफ़ से इसका जवाब है। जहाँ तक अगर आप कोई अच्छा प्रयास करें जो सिस्टमेटिक हो, लीगल हो और आ, सही तरीके से इम्प्लीमेंट हो तो आपकी हम प्रशंसा भी करेंगे। आपका अगला सवाल है कि 500 और 1000 रुपए के नोटों को बैन करना और उसको रोकने के प्रयासों के बारे में हम क्या कहना चाहेंगे? तो इसका जवाब मैं पहले ही दे चुका हूँ कि ये प्रयास जो था ये मोस्ट लाइकली एक पॉलिटिकल गिमिक लग रहा है और सबसे बड़ी बात है कि इसमें एक स्कैम भी दिख रहा है कि किस तरीके से आप आम जनता से पैसे जमा करवा कर कॉरपोरेट्स के लोन माफ़ कर रहे हैं। ख़ास तौर पे आपके प्रिय अंबानी और अडानी ग्रुप्स के जो आपने लोन माफ़ किए हैं। जहाँ तक माल्या साहब का बात है वो सबको पता है, वो बीजेपी की समर्थित राज्यसभा सदस्य थे, तो उसमें मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा। जो आम जनता है वो बहुत बुरी तरह परेशान हुई है आपके इस गिमिक के कारण और जो 500 और 1000 रुपये के नोट हैं उसको बंद करने का ब्लैक मनी पे कोई असर पड़ेगा ये मैं नहीं सोचता। ये अगर आप बंद करते और 2000 का नोट जो है वो नहीं लाते तब शायद मैं इसके प्रति आ, कहता कि शायद ये अच्छा डिसीजन है और इसमें आप समय देते कि आप भाषण देते और प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते कि एक हज़ार रुपये के जो नोट है, पाँच सौ के नोट हैं जी, हम इकतीस मार्च 2017 या इकतीस दिसंबर 2016 को बंद कर रहे हैं। उससे पहले जनता को इनफ टाइम देते, उसको चाहे वो रियल स्टेट में लगाता, चाहे वो सोना चांदी खरीदता, इनडायरेक्टली वो पैसा बाहर आता और वो एक सिस्टम में आता, वो फ्लो में आता, जो मेरी सोच है। मैं कोई इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ, लेकिन जहाँ तक मेरा सवाल है 2000 का नोट लाना आपके इस प्रयास को पूरी तरह विफल करता है। और रही बात इम्प्लीमेंटेशन की, उस पर ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहिए। लोग पंद्रह दिन से लाइनों में लग रहे हैं, पूरा पूरा दिन रात भर लाइन में लगकर भी उन्हें शायद दो हज़ार रुपये भी नहीं नसीब हो रहे, तो ये आपकी सरकार के लिए एक बहुत बड़ी विफलता है। आपका अगला सवाल था कि क्या 500 और 1000 रुपये के नोट को रोकने से आतंकवाद और काला धन और भ्रष्टाचार रोकने में आपको कामयाबी मिलेगी?
तो इसका जवाब मैं सिर्फ इतना कहकर देना चाहूँगा कि आपने एज ए गवर्नमेंट ये दावा तो कर ही रखा है कि इससे बिल्कुल रुकेगी और अनफॉर्चुनेटली अगर मैं इसे ना कहूँगा तो आपके भक्त जो आपके ट्रोल्स हैं, ख़ासतौर पे जो सुअर हैं, वो तो मुझे देशद्रोही करार दे देंगे। लेकिन इन रियलिटी काला धन रोकने में तो कोई सफलता नहीं मिलने वाली है नोट बंद करने के लिए। उसके काफ़ी जो लूप होल्स हैं वो आपने छोड़ रखे हैं और काफ़ी आप ही की गवर्नमेंट के नेता जो हैं वो लाखों रुपया, दो हज़ार रुपये के नोट उनकी गाड़ियाँ पकड़ी जा रही हैं, ख़ास तौर पे गुजरात में। आपके रेड्डी साहब 500 करोड़ की शादी कर रहे हैं, आपके नेताओं के घर में पैसा पहुंचाया जा चुका है, आप पहले ही कॉरपोरेट्स के जो लोन है वो माफ़ कर चुके हैं। तो ग्राउंड रियलिटी में आप इससे कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा। और जहाँ तक दंगों और टेररिस्ट की बात है, मुझे नहीं लगता कि नोट बैन में अभी तक ऐसी कोई भी खबर आई है, क्योंकि इसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है। तो इस चीज़ को तो ये बिल्कुल हम मान सकते हैं कि जितने भी दंगे वगैरह होते हैं और अटैक्स हम टेररिस्ट अटैक्स कहते हैं, वो गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड होते हैं ज़्यादातर, क्योंकि वहाँ से उन्हें पॉलिटिकल माइलेज मिलती है। आपका अगला सवाल है कि क्या नोटबंदी से आम आदमी की पहुँच ज़मीन जायदाद, शिक्षा की तरफ बढ़ेगी? तो एक आम आदमी के तौर पे तो मैं ये कह सकता हूँ कि नोटबंदी के बाद शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं से आम आदमी वंचित हुआ है, क्योंकि बैंक्स पैसे ले नहीं रहे, लोग बिना इलाज के मरे हैं, जो अभी तक का ट्रेंड है। और जहाँ तक इससे भ्रष्टाचार रुकने का सवाल है या फिर काला धन रुकने का, तो वो आने वाला समय बताएगा। पर आज की डेट में तो मेरा जवाब यही है कि ये बिल्कुल विफल है, क्योंकि आप एक तरफ तो भाषण दे रहे हैं कि इससे काला धन रुकेगा, दूसरी तरफ 2000 के नोट लॉन्च कर रहे हैं और अपनी पार्टीज़ की डोनेशन को डिस्क्लोज़ नहीं कर रहे। ग्राउंड रियलिटीज़ जो ग्राउंड चेक होना चाहिए, आपने बेसिक जो है वो चेक नहीं किया, किस तरीके से रिश्वतबाजी बंद की जाए, किस तरीके से सिस्टम को ऑनलाइन किया जाए या फिर उसे और ज़्यादा संपन्न किया जाए, तो ये भी आपका एक जुमला ही साबित हो रहा है। आपका अगला सवाल है कि नोटबंदी के बाद भ्रष्टाचार, काला धन, आतंकवाद के खिलाफ जो लड़ाई हो रही है, उस के दौरान क्या आम जनता को कोई असुविधा हुई? सो मेरा जवाब है बिल्कुल जी हाँ हुई है। चाहे इसके लिए आपकी जो सुअर भक्त सेना है वो आ, मुझे देशद्रोही करार दे। आ, शायद आपके वो उन भक्तों को और उन लीडर्स को असुविधा ना हुई हो जिनके घर में नोट पहुँच गए हैं, लेकिन एक आम जनता, एक रेहड़ी वाला, एक मजदूर, एक किसान, उनको जो असुविधा हुई है, शायद आप इन ऐसे बेवकूफ़ लोगों से घिरे हुए हैं जिन जो आप तक सही खबर पहुंचा नहीं रहे। लेकिन आम जनता को बहुत ज़्यादा असुविधा हुई है। अगर आपको ये चीज़ करना था, प्रॉपर प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन करते तो शायद नहीं होती। लेकिन मोदी जी, आपने सिवाय भाषण के आज तक लाइफ में कुछ किया नहीं है, फैमिली आपकी है नहीं, माँ को आप अपने पास रखते नहीं हैं, बीवी आपने छोड़ी हुई है, तो आपको एक आम इंसान जो कि अपनी माँ, बीवी, फैमिली के साथ रहता है, उन वो किस असुविधाओं से गुजर रहा है, उसका आपको कभी भी कोई भी जो है असर नहीं होगा, क्योंकि आपको इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा पता नहीं है। और जहाँ तक आपकी बात है, शायद 20 साल में जब से आप मुख्यमंत्री बने थे, आपने कभी मार्केट जाकर शॉपिंग तो किया नहीं है कि आपको सब्जी लेनी है या फिर राशन लेना है। सो अगर आपने लिया होता तो आपको पता लगता है कि आप कितनी असुविधा है आम जनता को। आपका अगला सवाल जो है वो एक बीजेपी और भक्तों के रिलेटेड ज़्यादा है और एक आम जनता के प्रति वो क्वेश्चन कम है। सवाल आपका ये है कि आ, क्या आपको लगता है कि कुछ लोग जो काला धन और आतंकवाद के खिलाफ हैं, लेकिन नोटबंदी के बाद वो आतंकवाद और काले धन और भ्रष्टाचार के समर्थन में आ गए हैं? तो इसका जवाब जो है, जो आपने सवाल जो पूछा है वो बहुत ही एक बीजेपी के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा है, ना कि एक हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री पे के तौर पे, जो कि एक शर्मनाक बात है। आप सिर्फ बीजेपी के प्रधानमंत्री नहीं हैं, पूरे हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री हैं। सो जो आपका सवाल है, आ, कोई भी भ्रष्टाचार, काले धन और आतंकवाद के समर्थन में नहीं है। जो भी इसके खिलाफ है वो इसलिए है क्योंकि आपने जिस तरीके से इसको इम्प्लीमेंट किया है और जिस तरीके से आपने इस चीज़ को पॉलिटिसाइज किया है, उस चीज़ के खिलाफ है और मैं भी इसके खिलाफ हूँ। आम जनता भी उस असुविधाओं के कारण इसके खिलाफ है। धन्यवाद। आपका आखिरी सवाल है कि क्या आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कोई सुझाव देना चाहेंगे? जी हाँ, बिल्कुल। इसका जवाब मैं सिर्फ इतना देना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री मोदी साहब, आप सिर्फ बीजेपी और आरएसएस के प्रचारक नहीं हैं, आप बीजेपी के प्रधानमंत्री नहीं हैं, आप हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री हैं। अपनी जो आप भाषण देते हैं उनमें आप बहुत बड़ी बातें कर जाते हैं, लेकिन आप ग्राउंड रियलिटी में आप बिल्कुल ही एक ब्लैंक इंसान साबित हो रहे हैं जिसका कोई ज़मीर नहीं है। एक तरफ आप भाषणों में हर दूसरे दिन रोते हैं और वहीं आप जापान जाते हैं तो नोटबंदी के बाद लोगों की शादियों तक पे आप मजाक करते हैं। यही बात आप यूएस में जाते हैं तो आप कहते हैं कि पहले लोग इंडिया में पैदा होने पे शर्मसार महसूस करते थे, तो आप इंडिया की इज्जत बढ़ा रहे हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए, आप भाषणों में कह रहे हैं कि आपकी जान को खतरा है और भक्त उस पर हल्ला मचा रहे हैं और आप रो रहे हैं। आप हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री बनिए और जो ये चार पांच जो आपके चापलूस लोग हैं उनके बाहर की सोचिए। ये कोई एक अखाड़ा नहीं है और ये कोई आश्रम नहीं है जहाँ पर आपने इंडियन कल्चर के बारे में दो चार भाषण दिए और दो चार आंसू बहाए और आप सही हो गए। आप उसको एक लॉन्ग टर्म में देखिए। हर इंसान की ज़रूरत इंडिया में अलग है, हर अलग अलग कम्युनिटीज़ की अलग अलग डिमांड्स है। अगर आपको कोई चीज़ सुधारनी है तो उस पर पूरी तरीके से आप सर्वसम्पत्ति से आगे बढ़ें। आपको प्रधानमंत्री की पोजीशन मिली ताकि आप विकास लाएं। तीन साल में महंगाई आपने टॉप पे पहुंचा दी है, सेंसेक्स बिल्कुल डाउन है और आपके नेता जो हैं वो अपने आप को भगवान से कम नहीं मानते, तो उन पे भी कंट्रोल कीजिए। सबसे पहले अपनी जो डोनेशंस है उसको आरटीआई में लाइए। जिन चीज़ों के खिलाफ थे आप, जो यूपीए गवर्नमेंट थे, उसको इम्प्लीमेंट करने के बजाय अपने नए आइडियाज़ लाइए।
अगर आप कुछ अच्छा करेंगे तो आपके तारीफ़ भी की जाएगी, पर अभी तक आप एक दोगले इंसान साबित हुए हैं और कई बार तो शर्म आती है कि हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री इतना राइट विंग का और इतना जो हिंदुत्व की तरफ़ बढ़ा हुआ है, जबकि वो जानता है कि हिंदुस्तान जो है वो एक मल्टीकल्चरल है, जहाँ सिख, ईसाई और मुस्लिम भी रह रहे हैं। तो आप एक कम्युनिटी के प्रधानमंत्री ना होकर हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री बने, सिर्फ़ आपको यही कहना चाहूँगा। धन्यवाद।